सीएम कैंप कार्यालय से मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने kedarnath क्षेत्र में विभिन्न परियोजनाओं पर काम कर रहे श्रमिकों के लिए खाद्य सामग्री ले जाने वाले वाहन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। आपको बता दें कि kedarnath क्षेत्र में विभिन्न परियोजनाओं पर 432 श्रमिक काम कर रहे हैं। तो ये खाद्य सामग्री ले जाने वाले वैन को हरी झंडी दिखाई है सीएम ने। ये तस्वीरें भी आपकी टीवी स्क्रीन पर। सीएम धामी ने इस गाड़ी को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। हरी झंडी दिखाकर इस वाहन को रवाना किया गया है। सीएम पुष्कर सिंह धामी ने इस वाहन को रवाना किया। kedarnath के नवनिर्वाचित विधायक आशा नौटियाल ने देहरादून में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी और विधानसभा अध्यक्ष ऋतु खंडूरी से मुलाकात की। इस दौरान दोनों नेताओं ने उन्हें जीत पर बधाइयां देते हुए उज्जवल भविष्य की कामना की। आपको ये भी बता दें कि उपचुनाव में जीत के बाद विधायक आशा नौटियाल पहली बार देहरादून पहुंची हैं। इस दौरान पहले उन्होंने मुख्यमंत्री आवास में सीएम धामी से भेंट की। मुख्यमंत्री ने कहा कि मुझे विश्वास है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मार्गदर्शन में kedarnath विधानसभा क्षेत्र में डबल इंजन सरकार की तरफ से हो रहे विकास कार्यों को अब और नई गति मिलेगी।
हमेशा जनता के बीच रहती हूँ और प्राथमिकताएं हमारी जहाँ सड़क नहीं है, पानी नहीं है, बिजली नहीं है, कुछ हमारी बड़ी योजनाएँ हैं जो शिक्षा, स्वास्थ्य और चिकित्सा की हैं, उनको सभी चीज़ों को वहाँ पे प्राथमिकता के साथ मेरी प्राथमिकता रहेंगी कि वो सारी सुविधाएँ वहाँ kedarnath विधानसभा में हो और भी मतलब शिक्षा के क्षेत्र में भी कुछ बड़े काम वहाँ पर हो, ऐसी हमारी प्राथमिकताएँ हैं।
उत्तराखंड संस्कृत विश्वविद्यालय के ग्यारहवें दीक्षांत समारोह का आयोजन भव्य रूप से किया गया। समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में राज्यपाल गुरमीत सिंह ने भाग लिया और दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम का शुभारंभ किया। इस अवसर पर कुल तीन मेधावी छात्र छात्राओं को उपाधि देकर सम्मानित किया गया। राज्यपाल गुरमीत सिंह ने दीक्षांत समारोह को संबोधित करते हुए छात्रों को उनके उज्जवल भविष्य की शुभकामनाएँ दी और जीवन में संस्कार और शिक्षा के महत्व पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि शिक्षा के क्षेत्र में संस्कृत विश्वविद्यालय का योगदान सराहनीय है। तो ये ग्यारहवें
विश्वविद्यालय की आज तीन हजार सैंतालीस डिग्रियाँ दी गई हैं और 21 को पीएचडी और 30 को गोल्ड मेडल से नवाजा गया है। आज सचमुच बहुत अच्छा लगा कि संस्कृत के विकास के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं। मुझे ऐसा लगता है कि संस्कृत हमारी धरोहर, हमारी जड़ों, हमारी संस्कृति, हमारी सभ्यता का सबसे बड़ा खजाना है। आज पूरी दुनिया को संस्कृत की ज़रूरत है, क्योंकि ऐसा लगता है अगर संस्कृत और टेक्नोलॉजी मिल जाएँगे तो वो पूरे ब्रह्मांड के लिए, पूरी मानवता के लिए सोल्यूशन और समाधान ढूँढने में बहुत ही मदद।
कैबिनेट मंत्री रेखा आर्या ने खाद्य विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक की है। बैठक में सस्ता गल्ला विक्रेता के रिक्त पदों पर महिलाओं को प्राथमिकता देने पर जोर दिया गया। बैठक में खाद्य मंत्री रेखा आर्या ने कैबिनेट द्वारा पूर्व में दी गई मंजूरी पर अधिकारियों से जानकारी भी ली है और विभाग को पूर्व में दिए गए निर्देशों की समीक्षा भी की। बैठक में खाद्य मंत्री रेखा आर्या ने कैबिनेट द्वारा पूर्व में दी गई मुफ्त गैस रिफिलिंग की मंजूरी की प्रगति की जानकारी ली और इसके अलावा मंत्री रेखा आर्या ने सरकार द्वारा संचालित नमक पोषण योजना एनएफएसए के तहत राशन वितरण की मौजूदा स्थिति और सस्ता गल्ला विक्रेताओं के लाभांश और भाड़ा भुगतान संबंधी विषयों पर अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की।
देखिए, आज खाद्य विभाग की बैठक में बैठक में हमारे सभी शासन स्तर के अधिकारी से लेकर हमारे आयुक्त और हमारे धान खरीद के संबंधित सभी अधिकारीगण आज मौजूद रहे। तो आज की बैठक में जिस प्रकार से पूर्व में कैबिनेट ने तीन गैस रिफिल निःशुल्क के लिए मंजूरी दी थी, उसकी क्या अद्यतन स्थिति है, यह जानकारी। इसके साथ साथ में हमारे नमक खरीद को लेकर क्या स्थिति है, उसकी जानकारी। इसके साथ साथ में हमारा एनएफएसए के तहत में हमारे जो राशन, धान अथवा गेहूँ है उसका क्या स्थिति चल रही है, इसकी जानकारी इत्यादि। प्लस हमारे जो सस्ता गल्ला विक्रेता है उनके भाड़ा से लेकर उनके भुगतान के संदर्भ में भी उसकी भी समीक्षा की गई है। तो इन सभी समीक्षाओं में निश्चित रूप से विभाग ने अभी तक में जो हमारे मुफ्त गैस रिफिल योजना है उसका शासनादेश निर्गत होने के साथ ही जल्दी से जल्दी हमारे जो इसके उपभोक्ता है उनको वो सब्सिडी उनके खातों में डीबीटी करने के निर्देश दिए हैं।
शिक्षा मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत ने विधानसभा स्थित कार्यालय कक्ष में विभागीय अधिकारियों की बैठक ली है। बैठक में कई अहम बिंदुओं पर विस्तृत चर्चा कर उन्होंने विभागीय अधिकारियों को जरूरी दिशा निर्देश दिए। बैठक में प्राथमिक शिक्षकों, एलटी शिक्षकों और प्रवक्ताओं के पदों पर जल्द नियुक्ति देने, छात्र छात्राओं को समय पर पाठ्य पुस्तकें उपलब्ध कराने, साथ ही भारत दर्शन योजना के तहत छात्रों को शैक्षणिक भ्रमण पर ले जाने के निर्देश भी अधिकारियों को दिए गए। और चलिए आगे बढ़ेंगे, जहाँ uttrakhand में शिक्षा को बेहतर बनाने के लिए राज्य सरकार लगातार प्रयासरत है कि किस तरह से पहाड़ी क्षेत्रों और दूरस्थ इलाकों में शिक्षा को और मजबूत और आसान बनाया जा सके। प्रदेश के पहाड़ी क्षेत्रों में अधिकतर शिक्षकों को मैदानी जनपदों में आने की होड़ है, जो कि अपने आप में एक बहुत ज्वलंत समस्या है। ज्यादातर शिक्षक मैदानी इलाकों में अटैचमेंट पाने के लिए अपनी शिकायतें दर्ज कर रहे हैं। वहीं राज्य के शिक्षा महानिदेशक झरना कामठान ने मीडिया से जानकारी देते हुए बताया कि राज्य में अटैचमेंट और ट्रांसफर पूरी पारदर्शिता के साथ किया जाता है। ट्रांसफर एक्ट और धारा 27 के अंतर्गत ही शिक्षकों के ट्रांसफ़र किए जाते हैं, जबकि विभागीय मंत्री धन सिंह रावत ने अटैचमेंट पूरी तरह से प्रतिबंधित किया है। साथ ही उन्होंने कहा कि छात्रों की संख्या पर ही अब शिक्षकों की तैनाती की जाएगी। जिस स्कूल में छात्र संख्या कम होगी, वहाँ पर अधिक शिक्षकों को तैनात नहीं किया जाएगा।
निश्चित रूप से ये एक बहुत ज्वलंत मुद्दा है शिक्षा विभाग में अटैचमेंट और ट्रांसफर्स को लेकर के, लेकिन हमारे द्वारा इसमें प्रयास किया जा रहा है कि पूरी पारदर्शिता से काम किया जाए, स्थानांतरण एक्ट का अनुपालन कराया जाए। इसके अलावा जो अटैचमेंट की प्रक्रिया है उस पर माननीय मंत्री जी ने बिल्कुल रोक लगा दी है और उनके द्वारा निर्देशित किया गया है कि कोई भी अटैचमेंट जो है ना किया जाए। जो ट्रांसफर्स है वो धारा 27 के अंतर्गत या जो स्थानांतरण एक्ट के सुसंगत प्राविधान है उसके अंतर्गत किया जाए। तो हम इसका ध्यान रख रहे हैं और ये भी प्रयास कर रहे हैं कि जो शिक्षकों की संख्या है वो स्टूडेंट्स की संख्या के सापेक्ष ही हो, इसको रेशनलाइज किया जाए। हमने इसमें आख्या भी ली है सभी जनपदों से कि कितने स्कूल्स ऐसे हैं जहाँ पे छात्रों की संख्या के सापेक्ष जो है टीचर्स की जो संख्या है वो अनुपातिक उसमें नहीं है। तो आख्या प्राप्त होने के बाद हम इसको रेशनलाइज होने पे भी विचार करेंगे और ये प्रयास करेंगे कि जो अगला हमारा शैक्षिक सत्र होगा उसमें ये रेशनलाइजेशन किया जाए कि छात्रों की संख्या के अनुरूप ही शिक्षकों की संख्या हो विद्यालय में और शिक्षक वहाँ पे अनुपस्थित ना हो। और इस तरह की जो शिक्षकों की अनुपस्थिति या कोई गैर जिम्मे जिम्मेदार जिम्मेदाराना हरकत के संबंध में कोई भी हमारे पास शिकायत या तथ्य संज्ञान में आता है तो उसमें कार्रवाई भी की जाती है।
प्रदेश में होने जा रहे निकाय चुनाव और अन्य चुनाव को लेकर कांग्रेस ने कमर कस ली है। आज कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष करण माहरा के नेतृत्व में उत्तराखंड कांग्रेस सोशल मीडिया विभाग ने नई वेबसाइट और डिजिटल सदस्यता अभियान का शुभारंभ किया। इसके ज़रिए तीन महीने के अंदर एक लाख लोगों को जोड़ने का लक्ष्य रखा गया है। इस वेबसाइट को लेकर जानकारी देते हुए उत्तराखंड कांग्रेस के IT cell के अध्यक्ष विकास नेगी ने बताया कि डिजिटल प्लेटफॉर्म आज के युग में प्रभावी हो रहा है। उसी के मद्देनजर आज इस वेबसाइट का शुभारंभ कर प्रत्येक विधानसभा में एक से दो हज़ार लोगों को जोड़ने का लक्ष्य रखा गया है। आगामी चुनावों के लिए कांग्रेस ने कमर कस ली है। इसे लेकर के तमाम तैयारियाँ कांग्रेस पार्टी की तरफ़ से कांग्रेस ने डिजिटल सदस्यता अभियान शुरू किया है।
हमारी जो उत्तराखंड कांग्रेस की वेबसाइट है, इसका शुभारंभ माननीय प्रदेश अध्यक्ष करण मेहरा जी द्वारा किया गया है। और इसका जो लक्ष्य है, अभी हमने एक लाख मेंबर्स प्रत्येक विधानसभा में एक से दो हज़ार मेंबर्स का लक्ष्य रखा है, जो कहीं ना कहीं आज हम डिजिटल आज देख रहे हैं, आने वाले समय में डिजिटल प्रभावी होता जा रहा है समाज के अंदर अपनी बात पहुंचाने के लिए। तो उसी डिजिटल के प्लेटफॉर्म्स को हमने मजबूत करने के लिए अपने कांग्रेस जन या नया व्यक्ति जो भी कांग्रेस की विचारधारा के साथ जुड़ना चाहता है, कांग्रेस के विचारों को देखना चाहता है, सुनना चाहता है, उसी के लिए हमने वेबसाइट का आज विमोचन किया है। और इसके अंदर सारे जो भी हमारे कार्यक्रम होंगे, जो भी हमारे नेताओं के विचार होंगे, जो भी हमारे चाहे राहुल जी द्वारा, चाहे प्रदेश द्वारा जो भी कार्यक्रम होंगे, इसके अंदर सूचना भी मिलती रहेगी और इसके अंदर आपको एक प्लेटफॉर्म के नीचे विभिन्न जो हमारे चाहे इकाइयाँ हैं उनकी सब की जानकारी भी मिलती रहेगी। और इसमें इसके माध्यम से कोशिश हमारी ये है कि प्रत्येक ग्राम में जो भी चुनाव है, नगर पालिका है, पंचायत है, ताकि कांग्रेस के साथ और अधिक से अधिक लोग हम जोड़ने का हमारा प्रयास है।
uttrakhand में होने वाले नगर निकाय चुनाव के लिए राज्य निर्वाचन आयोग ने सभी तैयारियाँ पूरी कर ली है। राज्य निर्वाचन आयोग के सचिव राहुल कुमार गोयल ने कहा कि निकाय चुनाव के लिए राज्य निर्वाचन आयोग तैयार है। आयोग ने सभी तैयारियाँ पूरी कर ली है। 102 नगर निकायों में मतदान की प्रक्रिया होनी है और इसके लिए मतदाता सूची तैयार है। uttrakhand शासन से जैसे ही आरक्षण की प्रक्रिया पूरी होगी, राज्य निर्वाचन आयोग आगे की कार्रवाई शुरू करेगा।
हो चुकी हैं। एक सौ दो निकाय जो हैं उन सभी की वोटर लिस्ट हमारी अद्यतन है, बिल्कुल तैयार है। शासन स्तर से जैसे ही हम लोगों को आरक्षण विभिन्न पदों का प्राप्त हो जाएगा तो हम चुनाव की प्रक्रिया को आगे बढ़ाएँगे।
और चलिए आगे बढ़ते हैं, जहाँ दून अस्पताल में आयुष्मान योजना में अड़चने अब जल्द दूर होंगी। दरअसल राज्य स्वास्थ्य एजेंसी यानी कि एसएचए की टीम दून अस्पताल पहुँची थी। टीम के सदस्यों ने अस्पताल प्रबंधन के साथ बैठक कर आयुष्मान को लेकर उत्पन्न हो रही सभी समस्याओं के लिए निस्तारण के लिए बातचीत की है। एसएचए की ओर से आयुष्मान योजना के तहत उपचार लेने वाले मरीजों के लिए तय की गई कुछ नई गाइडलाइन के बारे में भी बताया गया। दून मेडिकल कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर गीता जैन ने बताया कि टीम के साथ हुई बैठक में कमियों को दूर करने पर चर्चा की गई है और इसके तहत अब अस्पताल में भर्ती होने वाले मरीजों की जाँच रिपोर्ट भी लगाई जाएगी।
एसएचए की टीम से हम लोग की वार्ता हुई और जो जो उन्होंने कमियाँ बताई उन सबको दूर करने की कोशिश करी जा रही है। तो अब इसके लिए हम लोगों ने ये कर दिया है कि जो पेशेंट जैसे आएगा तो उसकी जो हम एडमिट उसे करेंगे, उसके बाद उसकी जो जांच होएगी उसकी रिपोर्ट भी पेशेंट की लगेगी और फिर हम उसे जो ट्रीटमेंट प्लान है वो सब लिखा जाएगा। जिसे एक जो प्रॉब्लम हम लोग के साथ ये आ रही थी कि पेशेंट जो है सी टी एम आर आई हमारे यहाँ करा लेता है, उसके बाद फिर वापस नहीं आता हमें रिपोर्ट दिखाने के लिए, और ऑपरेशन भी कई बार वो कहीं और जाके या इलाज किसी और अस्पताल में करा लेता है। तो उसके लिए भी उन बातों पे भी विचार हो रहा है कि इन खामियों को हम कैसे दूर कर सकते हैं कि पेशेंट हमारे पास रिपोर्ट लेके आए। तो इन सब के बारे में चर्चा हुई और उम्मीद करते हैं जो जो खामियां पाई गई उन सबको हम जल्दी से जल्दी दूर करने की कोशिश करेंगे।
haridwar जिले में निर्धारित समय के बाद शराब की दुकानें और बार खुले रहने पर अब आबकारी विभाग ने सख्त कार्रवाई करने की योजना बनाई है। इसके साथ ही शादी पार्टियों, होटल, ढाबों और रेस्टोरेंट्स में बिना अनुमति शराब परोसने वालों के खिलाफ भी कड़ा रुख अपनाया जाएगा। आबकारी विभाग के डीईओ हरीश जोशी ने स्पष्ट किया कि किसी भी शादी, जन्मदिन समारोह या अन्य आयोजनों में अगर पाँच से अधिक लोग एक स्थान पर शराब पीते हुए पाए जाते हैं तो उनके खिलाफ तत्काल कार्रवाई की जाएगी। शराब जब्त करने से के साथ साथ संबंधित कानूनों पर कानूनी मामला दर्ज किया जाएगा। इसके अतिरिक्त अवैध शराब के निर्माण, बिक्री और इसके आयोजनों पर विभाग ने कड़ी नजर रखने की बात कही है। आम जनता को भी अब यह अधिकार दिया गया है कि वे ऐसे मामलों की शिकायत आबकारी विभाग में दर्ज कराएँ।
लगातार हम लोगों के द्वारा बार अपने जो बार और रेस्टोरेंट हैं उनमें लगातार निगरानी की जा रही है और सबको सख्त हिदायत दी गई है किसी भी रूप में ग्यारह बजे के बाद वो अपने बार को नहीं खोलेंगे। अवैध जो दारू पिला रहे हैं होटल या रेस्टोरेंट कोई भी, कि वो अवैध रूप से इस गतिविधि को ना करें। अगर यदि को किसी की वहाँ कोई पार्टी या कोई ऐसा आयोजन है तो विभाग के द्वारा एक वन दिन, एक दिन का बाल अनुज्ञापन स्वीकृत किया जाता है एफ एल ग्यारह। बहुत इजी प्रोसेस है, सबके लिए अच्छा भी है वो लीगल तरीके से उसको लें और आराम से दारू पिलाएँ। लेकिन उसमें भी ग्यारह बजे के बाद किसी भी रूप में ग्यारह बजे के बाद दारू कोई पिलाते हुए पाया जाए या अवैध रूप से पिलाते हुए पाया जाए तो।
haridwar के मुख्य विकास अधिकारी आकांक्षा कोंडे ने वेसाइड एमेनिटीज परियोजना को जल्द से जल्द लागू करने के निर्देश दिए। इस परियोजना के तहत भूमि ट्रांसफर प्रक्रिया को प्राथमिकता के साथ पूरा करने का आदेश दिया गया है। जिला मुख्यालय स्थित विकास भवन सभागार में आयोजित समीक्षा बैठक में उन्होंने संबंधित विभागों को निर्देश दिया कि सभी कार्य समयबद्ध तरीके से और उच्च गुणवत्ता के साथ सुनिश्चित किए जाएं। समीक्षा बैठक में सीडीओ आकांक्षा कोंडे ने बताया कि इस परियोजना के तहत स्वयं सहायता समूहों द्वारा तैयार उत्पादों के कैफे स्थापित किए जाएंगे। परियोजना की अनुमानित लागत एक करोड़ रुपए तय की गई है। उन्होंने ये भी कहा कि ये परियोजना haridwar में पर्यटन को बढ़ावा देने के साथ ही स्थानीय समुदाय के लिए रोजगार के नए अवसर पैदा करेगी।
परियोजना के तहत वेसाइड अमेनिटी का एक प्रोजेक्ट आ रहा है, जिसको अभी बहुत इनिशियल स्टेज पर है, जिसको लेके रीट की टीम जो है वो जमीन की तलाश कर रही है। वेसाइड अमेनिटी में जो अमेनिटीज बननी है, जो हमारे स्वयं सहायता समूह है जो वो बना रही हैं, उनको आउटलेट करने हैं, जो मैन्युफैक्चर करती हैं उसकी प्रोसेसिंग को दिखानी है और अन्य कई चीज़ें हैं प्रोग्राम में। तो अभी तो धरातल पर यही है कि उसकी पहले ज़मीन खोज ली जाए और वो विवादित ज़मीन ना हो तो वो फाइनल हो जाएगी, उसके बाद प्रोजेक्ट आगे। इसकी अनुमानित लागत वन करोड़ है।
राज्य स्थापना दिवस को लेकर haridwar में मनाए गए दीप महोत्सव को लेकर विपक्ष तमाम सवाल खड़े कर रहा है। सोशल मीडिया पर वायरल एक लिस्ट को आधार बनाकर ये सवाल खड़े किए जा रहे हैं कि दीप, तेल और माचिस समेत अन्य सामग्री की खरीदारी में अनियमितता बरती गई है। आरटीआई एक्टिविस्ट रमेश चंद्र ने भी आरोप लगाया कि मिट्टी के दीपक, तेल, बाती और माचिस तक बाजार से अधिक दामों पर खरीदे गए, लिहाजा उन्होंने इस मामले की उच्च स्तरीय जाँच कराने की मांग की है। वहीं मुख्य नगर आयुक्त का ये कहना है कि दीप महोत्सव के लिए सभी सामग्री प्रशासन की स्वीकृति से खरीदी गई, टेंडर किए गए और अभी तक किसी का भी पेमेंट नहीं किया गया है। अभी भी सामग्री बची हुई है जिसका असेसमेंट कराया जा रहा है। असेसमेंट के बाद ही भुगतान किया जाएगा।
जो haridwar में uttrakhand स्थापना महोत्सव मनाया गया, इसमें जो आज मुझे आरटीआई में इन्होंने बताया नगर निगम ने, जो दीपोत्सव का खर्चा सत्तर हज़ार छत्तीस हज़ार का इन्होंने बताया, ये एक भ्रष्टाचार को इंगित करता है। हम जीवन जीवनचर्या में पूजा करते हैं, पाठ करते हैं, दीपक, बत्तियाँ, तिल का तेल ये यूज़ करते हैं। मेरे ख्याल हर कोई यूज़ करता होगा। मुझे जो जानकारी दी है आरटीआई में, दीपक जो इन्होंने दिखाया है छः रुपये का, आप ललता पुल जाइए वहाँ दो रुपये से ले दीपक, मिट्टी का तेल, तिल का तेल ढाई सौ रुपये लीटर बता रहे हैं, जो कि बाज़ार में एक सौ चालीस, एक सौ पचास, एक सौ साठ रुपये लीटर।
uttrakhand में मौसम विभाग के मुताबिक पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय न होने के कारण आने वाले एक सप्ताह तक पूरे प्रदेश भर में मौसम शुष्क रहने का अनुमान है। मौसम विभाग के निदेशक विक्रम सिंह ने कहा कि पहाड़ से लेकर मैदान तक आगामी एक सप्ताह के दौरान बारिश का फिलहाल कोई अंदेशा नहीं है, यानी कि आगामी कुछ दिनों तक पूरे प्रदेश भर में मौसम शुष्क रहने का अनुमान है। हालाँकि सुबह और शाम के वक्त पूरे प्रदेश भर में तापमान में जरूर गिरावट दर्ज की गई है। मैदानी इलाकों में न्यूनतम तापमान आठ से नौ डिग्री और अधिकतम तापमान पच्चीस से छब्बीस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं पहाड़ी इलाकों में न्यूनतम तापमान चार से पांच डिग्री और अधिकतम तापमान पंद्रह से सोलह डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। गंगनहर कोतवाली क्षेत्र में 22 नवंबर को एक सीआरपीएफ जवान के घर चोरी का मामला सामने आया, जिसमें जवान का लाइसेंसी पिस्टल भी चोर उड़ा ले गए। वहीं आज पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफ्तार किया, जो कि पेशे से एक फकीर है और दूसरा सपेरा है। वहीं पुलिस ने आरोपियों से पिस्टल और चोरी के जेवर भी बरामद कर लिया। आरोपियों के इसके लिए कलियर में भी एक चोरी की घटना को अंजाम दिया था। पुलिस ने आज दोनों चोरों का खुलासा किया है।
सुरक्षाकर्मी जो उनके घर में चोरी के साथ साथ उनके यहाँ से असलाह भी एक चोरी हुआ था। पुलिस ने इस मामले को संज्ञान में लेते हुए तत्काल अभियोग पंजीकृत किया था और इसमें लगातार जाँच करते हुए बहुत ही कम समय में मुख्य अभियुक्त, दो अभियुक्तों को इसमें पकड़ा गया है, जिससे हमारा असलाह भी बरामद हुआ है। साथ में जिंदा जो राउंड है वो उसके साथ साथ और जो चोरी किया गया सामान है वो इसमें बरामद किया है। साथ ही कलियर क्षेत्र में जो पूर्व में की गई एक चोरी का भी इसमें खुलासा किया गया है, क्योंकि ये भी एक ब्लाइंड एक तरीके से चोरी थी जिसमें कोई किस तरीके से पता नहीं चल पा रहा था। बहुत ही शॉर्ट टाइम में पुलिस के द्वारा बड़ा अच्छा तरीके से कार्रवाई करते हुए दो अभियुक्तों को इसमें पकड़ा गया, उनको न्यायिक अभिरक्षा में भेजा।
रुड़की सिविल लाइन कोतवाली क्षेत्र के सती मोहल्ले में 25 नवंबर को एक महिला संदिग्ध परिस्थितियों में उसकी मौत हो गई थी। पुलिस ने हत्या की आशंका जताते हुए मुकदमा दर्ज किया था। मामले में पुलिस ने आज एक हत्या आरोपी महिला को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने बताया कि आरोपी महिला लोगों को कर्जे दिलाती थी और लोन दिलाने में बिचौलियाँ बनती थी। वहीं मृतक महिला ब्याज पर पैसे देती थी, जिसकी जानकारी आरोपी महिला को थी, इसलिए महिला के घर में घुसकर उसकी हत्या कर दी गई। पुलिस ने बताया कि आरोपी महिला इस घटना में अकेली थी। फिलहाल पूरे मामले की जाँच पड़ताल चल रही है।
थाना सिविल लाइन कोतवाली क्षेत्र रुड़की में शक्ति मोहल्ले में एक वृद्ध महिला रेखा, जिनकी उम्र करीब पचपन वर्ष थी, घर में उनको सर पे रिंच से उनको मार के उनके सर पे उनकी हत्या कारित की गई थी। पुलिस ने इस मामले को तत्काल संज्ञान में लेते हुए इसमें अभियोग पंजीकृत किया था हत्या का, और इसी के साथ क्योंकि ये एक ब्लाइंड मर्डर था और इसमें कुछ उनसे लूट का भी हमें अंदेशा था, क्योंकि उसमें उनके कुछ सामान जो है वो वहाँ पर नहीं था। पुलिस ने इसमें तत्काल कार्रवाई करते हुए जितने भी हमारे डिजिटल एविडेंस हैं, साथ में सीसीटीवी फुटेजेस वगैरह को भी लगातार खंगालते हुए हमारे एसपी ग्रामीण रुड़की और एसओ रुड़की और इनकी टीम के द्वारा बहुत ही।
चमोली में नमामि गंगे परियोजना के एसटीपी प्लांट में करंट लगने से मादा भालू और शावक की मौत पर हड़कंप मच गया। kedarnath वन प्रभाग ने जल संस्थान के अधिशासी अभियंता सहित कर्मचारियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है। प्रभागीय वन अधिकारी kedarnath तरुण एस ने बताया कि जमीन पर ट्रांसफार्मर रखा गया है, जिससे आम लोगों की जान को खतरा हो सकता है। सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम नहीं किए गए हैं। जाँच में जल संस्थान के विभागीय अधिकारी कर्मचारियों की लापरवाही सामने आई है, जिसके चलते प्लांट में एक मादा भालू और उसके शावक की मौत भी हो गई। और चलिए आगे बढ़ेंगे, जहाँ haridwar में सिडकुल के मुख्य मार्ग पर उस समय हड़कंप मच गया जब सड़क किनारे का विशाल अजगर देखा गया। करीब 10 फीट लंबे अजगर को देखकर राहगीरों में दहशत फैल गई है। प्रत्यक्षदर्शियों के मुताबिक अजगर धीरे धीरे सड़क के किनारे झाड़ियों में निकलकर मुख्य मार्ग की ओर बढ़ रहा था, जिसे देखकर वाहन चालकों ने अपनी गाड़ियाँ रोक ली तो कई लोग अपने मोबाइल से वीडियोज बनाने लगे हैं। सूचना पर वन विभाग की टीम मौके पर पहुँची और रेस्क्यू किया गया है और अजगर को सुरक्षित जगह पर छोड़ दिया गया।